पूरा एक महीना मैंने यूज किया है स्किन क्राफ्ट को और उसके स्किन केर और हेर किट दोनों ही मैंने यूज की है फॉर वन मन्त और उसके बार मैं आज की वीडियो में आपके लिए रिव्यू लेके आई हूँ समझ नहीं हा रहा है कि इसका रिव्यू में आपको क्या बता हूँ क्योंकि स्किन क्राफ्ट स्पेशली स्किन केर के लिए है और अभी उसका थोड़े दिन पहले ही यह किट भी लॉंच हुआ था वट अकॉर्डिंग टू मी जैसे कि मैंने यूज किया है उसके रिजर्ट मु स्पोर्ट से उस जगे काफी बड़ा ड्राय पैच हो गया है अगर मैं आपको पास से दिखाओं तो यहां पे मेरे दो ब्लैक स्पोर्ट से और यह जैसे अंदर से कहीं से ब्लैक्नेस आजाती है वह चीज मेरे इस वाले चिक पर आ गई है और सेम यह इधर भी बहुत छोट से इतना जादा नहीं था ब्लैमिस जैसी चीजे थी तो वह बहुत जादा होगे मुझे इसको कुछ होम रेमेडी से ठीक करना पड़ेगा और आपके साथ उसकी वीडियो शेयर करूंगी प्लिकेशन के लिए अगर आपको कोई स्पोर्ट की डार्क स्पोर्ट की प्रॉब् सब्सक्राइब करने की पाटानी किया थी क्योंकि मैंने सोचा था कि स्कीन के ज़्यादा अच्छा होगा हेडेकि इंकी इतनी अच्छी नहीं होगी और मुझे कोई आशाए नहीं ति हैडने के बेटर है इनका जो इनका सीरम है वह अच्छा है हेयर के लिए तो खैताहिए म यह पको कोई डर्क सपोट जगय या डाक सरकल्स हैं वहाँ पर आप देखेंगे मेरे डाक सरकल्स में कोई फ़रक नहीं पड़ा है और इस एपलीकेशन को यूज़ करने के बाद इस परत यूद करीम को फिर स्प्रेज आप फिर स्केम करने के वाद यह दुछ परिए इसके इ कि देर तक में वेट नहीं कर पाती थी क्योंकि बहुत ज़र ड्राय स्किन फील करती थी मैं सो 10-15 मिनट्स बाद मुझे यूज करना ही पड़ता था और यह है नाइट सीरम तो फेस वाच फिर से करके स्पॉट अप्लिकेशन क्रीम अप्लाई करा और मैंने यह नाइट सीरम लगाया है सो मुझे इन से बिल्कुल भी बेनेफिट नहीं मिला है जितना इसका प्राइस है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था मैंने इसमें कोई इंवेस्मेंट नहीं किया ना ही यह कोई यू वीडियो बनाया जाए तो फुल वन मंथ मैंने इसको यूज किया है पहले मैं आपके साथ इंट्रोड़क्शन वीडियो शेर किया था वह भी मैं लिंक उपर डाल दूंग अगर आप उसको चेक करना चाहते हैं तो यह पूरा एक महीना यूज करने के बाद मुझे वे बाद जादा फरक पड़ता है पट एक महीने में थोड़ा तो 5 परसेंट तो डिफरेंस दिखना चाहिए था वह चीज मुझे इसमें बिल्कुल भी नहीं लगी सो मेरे हिसाप से अच्छा नहीं है बट आप में से अगर किसी ने यूज किया है और आपको अच्छे रिजर् यह कंडीशनर और यह था हेर सीरम और यह वाच करने के बाद सिर्फ पर अप्लाय करना था जहां जहां आपको डेंडर्फ की थोड़ी प्रॉब्लम है वहां पर तो यह मुझे काफी अच्छा लगा बट एक प्रॉब्लम है कि इस शैंपू में नीचे इतने ज्यादा कैमिक हैं बट इसमें कोई भी चीज आपको नेचरल एंग्रिडेंट वाला नहीं मिलता यह सब केमिकल्स हैं इसमें 20 तु 30 केमिकल्स हैं इच प्रेडक्ट में तो यह इतना जादा कैमिकल्स उन्होंने क्यों यूज किया है और एक भी ऐसा नहीं कि इसमें अलेविरा जैल हो या क इफेक्ट करता है शायर केमिकल्स है इसलिए एकदम इंस्टेंट आपको स्मूध और अच्छे हैं दिखते हैं और पता नहीं किस तरह यह लोग मैनेज कर रहे हैं इतने ज्यादा क्योंकि अगर आप यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे तो पैरविन फ्री और यह इतने सारे केमिकल्स करके दो केमिकल्स को आप बोल रहें नहीं है इसमें तो इसका क्या मतलब हुआ है और यह चीज मुझे काफी अच्छी लगी क्योंकि अगर आपका थोड़ा सा भी ड्राय स्क्याल पो जाता है कहीं से डेंडर्फ की या फिर इचिंग की प्रॉब्लम हो अगरी लिखा है बाकी किसी में भी कुछ नेचरल नहीं है मेरे यह रिव्यू उस थे आपके कैसे रहे हैं वह जरू बताइएगा यही था आज का रिव्यू वीडियो मेरे रिव्यू अच्छे नहीं आ रहे हैं इसलिए इनको इतना जादा एड़र्टीसमेंट करना पड़ आपको लग भी रहा है तो आप यह अकेला आएक यह प्रेडक्ट आप बाई कर सकते हैं मेरे अच्छी चीज है और मुझे इससे थोड़ी उमीड थी स्पॉट एप्लिकेशन बट यह बिल्कुल वर्स्ट है यह बिल्कुल भी अच्छी चीज नहीं है और रिव्यू था मैं इसे कौन सी किट अच्छी लगी कैसे रहे आपके लिए इनके रिजर्ट कैसे आएं तो इस प्रदक्ट करते हैं यह प्रेड़ उतना ही इनका प्रमोशन हो एक्स्ट्रा किसी चीज का प्रमोशन हाइप क्रिएट करना इतनी हाइप क्रिये कर रखा है इन्होंने इतना आफ्ट के प्रमोशन देखके और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को मेरे चैनल पर आपको होम रिलेटेड डेकोरेशन डिलेटेड व्लॉग्स फैमिली व्लॉग्स और कुछ ऐसे ही स्किंकेर या हेर के जो भी मैं यूज करती हूं अपने लिए वो वीडियो मिलती है त तो शेयर करना हो या कोई सुझाव हो तो प्लीज कमेंट जरू कीजिएगा थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो बबाई